दोस्तों आज की इस Video बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और लाजवाब होने वाला है, क्योंकि बहुत दिनों बाद मैं आप लोगों के लिए एक Video लेके आया जो credit card to bank transfer का रहने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज की इस Video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप अपना Credit Card का पैसा आसानी से अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर पाओगे, वो भी without any Charges. जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, without any Charges. तो ऐसा without any Charges वाला Video बहुत ही ज़्यादा दिनों के बाद आया, मेरे हिसाब से तो बहुत ज़्यादा दिनों, क्योंकि चार पाँच तो महीने हो गए कि हमने without any Charges का Video बनाया है। तो दोस्तों आज की इस Video में जो भी कुछ टॉपिक बताऊंगा आपको पूरा Video देखना है, क्योंकि स्किप नहीं करना है भाई, क्योंकि इसमें रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस रहता है, उसमें क्या क्या चीज़ें डालनी पड़ती है, किस किस पॉइंट को हमने कवर किया, वो सारा मैं आप लोगों को Video में बताता हूँ। और उसमें यदि आपने स्किप करके देखते हो तो वो पार्ट मिस हो जाता है, बाद में आप कमेंट करते हो कि भाई ये नहीं हुआ, और आप कभी-कभी ये भी बोलते हो कि आपने यूपीआई से ट्रांजैक्शन किया और बता दिया वॉलेट से किया, ऐसा मैंने नोटिस किया इसलिए बोल रहा हूँ। ओके, तो कोई बात नहीं, आपको Video को प्रॉपर देखना है, क्या क्या बताया गया है वो देखना है। और यदि Video में कंफ्यूजन आता है, यदि आपको लगता है कि Video में कंफ्यूजन है, आप Instagram की लिंक नीचे दी है उसको ज्वाइन करके आप Instagram पे मुझे डायरेक्ट डीएम करो, आपको इंस्टेंट रिप्लाई मिल जाएगा। वहाँ पे आपको मे बी कॉल भी किया जाएगा, क्योंकि आपका हर एक क्यूरी को हम रिजॉल्व किए जाएंगे, इसलिए आप लोगों को Instagram पे भी मैसेज कर देना है। यदि आप लोगों को लग रहा है कि बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें आ रही है तो आप Instagram पे मैसेज करो, मैं आप लोगों को मेरा पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर दूंगा, हम बातें करेंगे और उस जो चीज़ें रहेगी उसे हम सॉल्व कर लेंगे। ओके, तो आज की इस Video में मैं आप लोगों को जो भी कोई प्रोसेस बताऊंगा, एप्लीकेशन क्या रहेगी, इसमें केवाईसी करना है क्या, ये भी ए टू जेड डिटेल्स मैं आप लोगों को Video में बताने वाला हूँ। तो आपको क्या करना है, Video को देखना है स्टार्ट से लेकर आखिर तक विदाउट स्किप किए। तो नमस्कार दोस्तों, मैं विनोद पवार और आप देख रहे हैं todays knowledge digital marketing expert. तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो, आप मेरे मोबाइल के स्क्रीन पे आ चुके हो और आज मैं आप लोगों को credit card to bank transfer का चीज़ें बताने वाला हूँ। तो आप बोलोगे कि यार आप इसमें एक म्यूचुअल फंड का एप्लीकेशन ओपन करके रखे हो। तो दोस्तों ये एक इन्फॉर्मेशन है जो मैं स्टार्ट किया हूँ। I think यदि आप में से कुछ लोग स्टार्ट करोगे कि तो आपको भी इससे बेनिफिट होगा। तो मैंने सोचा मेरा बेनिफिट हो रहा है तो आपका क्यों नहीं। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे मैंने दो महीने से स्टार्ट किया, दो महीने से, ओके, हज़ार रुपये पर यानी दो हज़ार रुपये महीने से मैं यहाँ पे म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया और दो महीने का मुझे चार सौ इकतालीस रुपये रिटर्न दिया गया। आप देख सकते हो इन्वेस्टेड अमाउंट, करंट अमाउंट और ये जो मेरा रिटर्न है। तो अब इसमें देख सकते हो मुझे दो महीने में चार हज़ार का चार सौ इकतालीस रुपये रिटर्न मिला। ऐसी दुनिया की कौन सी बैंक नहीं देगी दो महीने का चार हज़ार का चार सौ इकतालीस रुपये। और आप लोगों को पता होगा म्यूचुअल फंड कितना स्ट्रांग है और आप लोगों को इन्वेस्टमेंट यदि करना है तो म्यूचुअल फंड में आप कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, म्यूचुअल फंड का नाम सुनते ही हमें एक क्वेश्चन आता है, क्या म्यूचुअल फंड सच में सही है? तो दोस्तों मैं बताऊंगा म्यूचुअल फंड सच में सही है, लेकिन आप लोगों को इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर देना है। दोस्तों इंडिया में मेरे हिसाब से तो बहुत ही ज़्यादा कम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं म्यूचुअल फंड में, लेकिन आप फॉरेन में जैसे कि यूएस यूके में बोलोगे कि 40 टू 45 परसेंटेज का जो पीपल है, जो जनता है, वो म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करती है। तो आप भी कर सकते हो अपनी पूंजी से, अपनी इनकम से कुछ थोड़ा सा बचत आप यदि करोगे और यदि उसे लॉन्ग टर्म के लिए करोगे तो आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा फायदा होगा। आपको लग रहा है कि म्यूचुअल फंड के बारे में मैं आप लोगों को कुछ गलत बता रहा हूँ तो एक बार आप इंटरनेट पे जाओ, यूट्यूब पे जाओ, कहीं पे भी जाओ, म्यूचुअल फंड के बारे में एक बार सुन लो, सोच लो क्या क्या मिल रहा है आपको। जो इन्फॉर्मेशन गैदर करना है इन्फॉर्मेशन गैदर करो और उसके बाद आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करो। या आपको लग रहा है कि कोई आपका फाइनेंशियल एडवाइजर है, आप उनसे डिस्कस करो, उनको बताओ, और यदि वो आपको सजेस्ट कर रहा है कि इन्वेस्टमेंट करना सही है तो आप स्टार्ट कर सकते हो। प्लेटफॉर्म में ग्रो, इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी, आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन दोस्तों इसमें एक बात है, आपको चार्जेस नहीं लगता है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको कोई ब्रोकरेज चार्जेस नहीं देना है, कोई ब्रोकर के पास नहीं जाना है, कोई बैंक के पास नहीं जाना है। क्या होता है कि आप बैंक के पास जाते हो ना, बैंक अपना ही म्यूचुअल फंड आपको बेच देती है, लेकिन आपका ये डायरेक्ट म्यूचुअल फंड, आप, आप डायरेक्ट जो म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्ट करना चाहोगे जिस भी बैंक का, उसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हो। तो दोस्तों एक छोटा सा आप लोगों को बताने का सोचा तो बता दिया, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए, चाहे तो आप डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों चलिए अपना जो पॉइंट है उस पर आते हैं। तो दोस्तों आपको लगने वाला है मोबीक्विक का business application, okay, mobikwik for business. तो आप देख सकते हो ये एप्लीकेशन की लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप चाहे तो वहाँ से डाउनलोड करो, अदरवाइज आप प्ले स्टोर से कर सकते हो। क्या मोबीक्विक को डाउनलोड करते हो तो ओपन करते हो तो इस तरह के इंटरफेस आप लोगों के सामने आता है। आप देख सकते हो एक सिंपल सा instant registration as a partner, okay, उसके साथ easy tracking, receive money at zero charges. आप देख सकते हो यहाँ पे सबसे बड़ा जो हमारा टॉपिक है वो आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, instant money zero charges, okay, ये इंपॉर्टेंट है, ओके। और उसी के साथ साथ आप देखोगे यहाँ पे एक्सेप्ट पेमेंट, आप किस किस तरीके से एक्सेप्ट करोगे, तो मेरे हिसाब से तो जितने भी यूपीआई प्रोवाइडर है उनकी तरफ से आप यहाँ पे मनी एक्सेप्ट कर सकते हो। तो दोस्तों ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करेंगे, सीधा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस पे आते हैं। आप नीचे देख सकते हो यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा है इंटर मोबाइल नंबर वाला ऑप्शन, उसको क्लिक कर देना है। आप जैसे उसे क्लिक करोगे आपके सामने आपका जितना भी मोबाइल नंबर आपके मोबाइल में इंटर है वो सभी मोबाइल नंबर दिख जाएगा। मैं मेरा एक मोबाइल नंबर चूज़ करता हूँ और उसे आप देख सकते हो आपके सामने थोड़ा हाइड है क्योंकि मेरा मोबाइल नंबर है भाई, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, उसे मैंने हाइड रखा हूँ। ओटीपी आ गया, ओटीपी आने के बाद ऑटोमेटिक सब कुछ हो जाता है। आपको अभी यहाँ पे आपका फर्स्ट नेम इंटर करना है एज पर पैन, ओके, आपके पैन कार्ड पे जो नाम है आपका वही इंटर करना है। तो मैं यहाँ पे पवार, ओके, मैं यहाँ पे पवार विनोद करता हूँ by processing accept by, okay, जो terms and condition last num last है, यहाँ पे मैं मेरा पूरा नाम डाल दिया, शॉप नेम, ओके, आप देख सकते हो शॉप नेम, हमारा शॉप नेम क्या होगा, एक डिजिटल मार्केटिंग ये तो मैं todays knowledge digital marketing services डाल देता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे मैं todays knowledge डिजिटल मार्केटिंग डाल दिया और यहाँ पे मैं इसे नेक्स्ट कर दूंगा। यहाँ पे मेरा शॉप का नाम आ गया। यहाँ पे बोल रहा है कि आपको बिजनेस कैटेगरी किसमें, तो इसे सिलेक्ट करना है और आपका जो भी कैटेगरी में बिजनेस है आप उसे कर सकते हो क्लिक और उसके हिसाब से आप यहाँ पे कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे मेरे जो डिजिटल है, डिजिटल प्लेटफॉर्म तो वो नहीं दिखा दे रहा है। Travel, stationery, sport, saloon, restaurant, pharma, other, NGO, jewellery, computer shop, clothing, cafeteria, book store, automobile. Okay, तो कोई बात नहीं, यहाँ पे आपको एक ऑर्डर का ऑप्शन भी दिया है, तो ऑर्डर को आपको क्लिक कर देना है और नेक्स्ट कर देना है। तो दोस्तों मैं अभी नेक्स्ट करूँगा। उसके बाद आपको आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डालना है एज पर पैन। ओके, मैं थोड़ा पॉज करके मेरा डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ। तो दोस्तों डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद मैं नेक्स्ट कर देता हूँ। उसके बाद आपको आपका जेंडर सेलेक्ट करना है, नेक्स्ट कर दो। आपका शॉप का एड्रेस है तो मैं मेरा शॉप का एड्रेस भी डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मेरा शॉप का एड्रेस में मैंने कंफर्म कर दिया। उसके बाद आप यहाँ पे डिलीवरी चाहते हो क्या कि होम डिलीवरी, ओके, तो मैं यहाँ पे यस कर देता हूँ। उसके पास आप देख सकते हो आपका मंथली सेल आपको करना है क्या, तो मैं यहाँ पे I don't want to disclose करता हूँ, नेक्स्ट कर देता हूँ। यहाँ पे do you want to loan for business, तो मैं नो कर देता हूँ। यदि आपको चाहिए तो कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे पूरा डिटेल्स मैंने फिल कर दिया। अभी आपको आपका पैन का नंबर इंटर करना है। मैं थोड़ा पॉज करके पैन नंबर इंटर कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने मेरा पैन नंबर इंटर कर दिया। अभी वो बोल रहा है कि पैन का एक फ़ोटो खींच के आप वहाँ पे अपलोड कर दो, तो मैं थोड़ा पॉज करके मेरा पैन का फ़ोटो खींच के अपलोड करता हूँ और इंटर बैंक डिटेल पे क्लिक कर दूंगा। ओके, तो तब तक मैं थोड़ा पॉज कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने मेरा पैन का एक पिक अपलोड कर दिया हूँ, यहाँ पे खींच लिया हूँ। अभी मैं इंटर बैंक डिटेल पे क्लिक करूँगा, बैंक का डिटेल यहाँ पे मैं दे दूंगा। आप देख सकते हो इंटर अकाउंट नंबर तो बोल रहा है कि यहाँ पे ऑलरेडी अकाउंट होल्डर ने मेरा नाम दिखाई दे रहा है, तो मैं इंटर यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर देता हूँ, जो मेरा Paytm Payment bank है वही दूंगा। ओके, तब तक मैं थोड़ा पॉज कर लेता हूँ, मेरा बैंक का डिटेल मैं फिल कर देता हूँ। तो दोस्तों बैंक डिटेल देने के बाद आपको आपका एक सेल्फी खींचना है, लास्ट वाला स्टेप है। सेल्फी लेने के बाद आपको ये अपलोड कर देना है। मैं थोड़ा पॉज करके सेल्फी भी ले लेता हूँ। तो दोस्तों मैंने मेरा एक सेल्फी ले लिया है और सेल्फी लेके मैं इसे सबमिट कर देता हूँ। तो सबमिट कर दिया हूँ, यहाँ पे मेरा यहाँ पे डिटेल्स यहाँ पे आ गया है और आप देख सकते हो your business need, business card, profile सब कुछ यहाँ पे आ गया, मेरा यूपीआई आईडी। आपको यहाँ पे अभी सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको पेमेंट एक्सेप्ट करने के लिए क्या लगेगा, आपको दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो बिजनेस का नेम है वो दिखाई दे रहा है, यहाँ पे प्रोफाइल है, यहाँ पे बिजनेस कार्ड है, उसके साथ साथ आपका सेटल अमाउंट है। आपको पेमेंट का जो भी ट्रांजेक्शन देखना है, सेटलमेंट देखना है, सब कुछ यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आप फिल्टर कर सकते हो, आपको टू डेज़ का देखना है, एक वीक का देखना है, महीने का देखना है, सब कुछ आप यहाँ पे देख सकते हो। उसी के साथ साथ आप यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे आपका पूरा डिटेल्स मिल जाएगा, आपको बिजनेस कार्ड मिलेगा, प्रोफाइल मिलेगा, नोटिफिकेशन मिलेगा और refer by near by shop owners का नाम भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो रहेगा आपका क्यू आर कोड। तो आपको ट्रांजेक्शन करने के लिए क्यू आर कोड कहाँ से लाना है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक बिजनेस कार्ड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उसको क्लिक करना है। आप जैसे उसे क्लिक करोगे आपको आपका क्यू आर कोड यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो मेरा यहाँ पे है।
तो ये क्यूआर कोड को आपको स्कैन करके आपका पेमेंट रिसीव कर लेना है। तो दोस्तों आज के इस Video में मैंने आप लोगों को ट्रांजैक्शन करने का नहीं दिखाया है, आपको सिर्फ क्यूआर कोड में जनरेट करके दिखाया, अकाउंट ओपन करके दिखा दिया हूँ। लेकिन मैं आप लोगों को भी पता है, आप लोगों को भी पता है कि अभी ट्रांजैक्शन कैसे करना है। यदि आपको चाहते हो कि दूसरा Video मैं आपको ट्रांजैक्शन करके दिखाऊँ तो मैं तो बनाने ही वाला हूँ, लेकिन एक दो दिन लग जाएगा मैं भी। यदि आपको इस Video पे रिस्पांस ज़्यादा आया तो मैं आप लोगों को इंस्टेंट करके दिखा दूंगा, यानी शाम तक दूसरा Video मैं बनाऊंगा और उस पर मैं आप लोगों को ट्रांजैक्शन करके दिखा दूंगा। तो दोस्तों आज की इस Video में बस इतना ही था, कल फिर मिलेंगे एक नई Video के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have nice.